आप देख रहे हैं डार्क फाइल्स तो चलिए बढ़ते हैं आज की इस कहानी की और मदन अपनी साइकल रिक्षा लिए मोल पर खड़ा था और किसी आखरी सवारी का इंतिजार कर रहा था ताकि वो उस सवारी को छोड़ता हुआ अपने घर चला जाए मगर उस रास्ते पर एकाद लोगों के अलावा और कोई नजर नहीं आ रहा था खैर चूंकि मदन वहाँ पर इकलोता रिक्षा वाला था तो उसे सवारी मिल सकती थी इकलोता इसलिए क्योंकि मदन के अलावा उस मोल पर कोई रिक्षा वाला नहीं था सभी वक्त के हिसाब से अपने अपने घर जा चुके थें मगर मदन वो ज्यादा पैसो के चक्कर में हमेशा रात तक रिक्षा चलाया करता था लेकिन उसे पता नहीं था कि आज उसके साथ कुछ ऐसा होगा जिसके चलते उसे रिक्षा चलाने का काम ही छोड़ना पड़ेगा खेर कुछ देर और इंतजार करने के बाद मदन को दूर से उसकी और एक शक्स आता दिखा मदन समझ गया कि उसे सवारी मिलने वाली है और ऐसा ही हुआ वो आदमी ठीक मदन के पास आकर रुका और बोला गंगापुर गाओं चलोगे? गंगापुर गाओं का नाम सुनकर मदन के चहरे पर थोड़ी परिशानी सी छा गई क्योंकि गंगापुर गाओं मदन के यहां से काफी दूर था और उसके घर की उल्टी दिशा में पड़ता था इसलिए मदन ने उस आदमी से कहा गंगापुर गाओं काफी दूर है बहिया इतनी राद गए वहाँ जाना मुम्किन नहीं है हलंकी गंगापुर गाओं उतना दूर भी नहीं था मदन इतनी नौटंकी सिर्फ और सिर्फ ज्यादा पैसों के लालच में कर रहा था और मदन की ये चाला की कामियाब भी हो गई उस आदमी ने सामने से मदन को दुगना पैसों का प्रस्ताव दिया जिस पर मदन तुरंत राजी हो गया और उस आदमी को रिक्षा में बिठा कर चल पड़ा गंगापुर गाओं की और रास्ता अब एकदम सून सान हो चुका था दूर दूर तक रास्ते पर कोई नजर नहीं आ रहा था रास्ते पर रोशनी का भी एक मात्र जरिया सिर्फ और सिर्फ चांद ही था जिसकी रोशनी के सहारे मदन रिक्षा चला पा रहा था रिक्षा पूरी रफ्तार से रास्ते पर चले जा रही थी फिजा में चारों और खामोशी फैली हुई थी कुछ देर रिक्षा चलाते रहने के बाद मदन और वो आदमी वो दोनों गंगापुर गाओं पहुँच गए रिक्षा से उतर कर उस आदमी ने मदन को दुगना किराया दिया और वहां से चला गया मदन ने भाड़े को समहाल कर अपनी जीब में रखा और अपनी काच तूटी घड़ी में वक्त देखा तो रात के सवा 11 बज रहे थे आज बाकी दिनों के मुकाबले मदन को काफी ज्यादा देर हो गई थी खैर उसने फटा फट अपना रिक्षा घुमाया और वापस से अपने घर की तरफ जाने लगा रास्ते पर पहले भी कोई नहीं था और अभी भी कोई नजर नहीं आ रहा था ऐसे महौल में चोरी डकैती का डर काफी ज्यादा होता है और इसी लिए मदन ने अपनी रिक्षा की रफतार बढ़ा दी और तेजी से आगे बढ़ने लगा अभी मदन आगे बढ़ी ही रहा था कि तभी उसे रास्ते के एक किनारे में जंगल से श्यारों के रोने की आवाज आने लगी आवाज सुनकर मदन थोड़ा डर सा गया पर वो जानता था कि जब तक उसकी रिक्षा चलती रही तब तक कोई भी जंगली जानवर उसे नुकसान नहीं पहुँचा पाएगा रिक्षा चलाते चलाते अब मदन गंगापुर गाउं के एक स्कूल के पास पहुँच चुका था वो स्कूल काफी पुराना मालूम पढ़ रहा था स्कूल की बाहरी दीवारों पर दरारे पढ़ चुकी थी अभी मदन रिक्षा चलाते हुए उस चार मनजिला इसकूल के पास से गुजर ही रहा था कि तभी उसे किसी के चीखने की आवाज आई आवाज किसी इनसान की थी मदन ने तुरंत अपने रिक्षा को वहीं पर रोग दिया और आगे पीछे देखने लगा मगर ना तो उसके आगे कोई था और ना ही पीछे पूरा रास्ता सूनसान हो रखा था मदन ने सोचा कि शायद ये उसके मन का वहम होगा भला इस रास्ते पर इतनी राद गय कौन चीखेगा यही सोच कर मदन ने रिक्षा की पैंडल को एक बार घुमाया ही था कि तभी फिर से उसे वही चीखने की आवाज आई मदन ने जब उस आवाज को गौर से सुना तो पता चला कि वो आवाज उसके आगे पीछे से नही बलकि ठीक उसके उपर से आ रही है मदन ने तुरंत सिर उठा कर उपर देखा तो उसकी हैरानगी की कोई सीमा ना रही उसने देखा कि स्कूल के तीसरी मंजिल के एक कमरे की खिड़की पर दो बच्चे सर निकाल कर चिला रहे हैं पर इतनी रात गए ये दोनों बच्चे स्कूल में क्या कर रहे हैं मदन को ये समझ नहीं आ रहा था तभी मदन ने उन दोनों बच्चों से चिला कर पूछा क्या हुआ तुम लोग चिला क्यों रहे हो और इतनी रात गए तुम लोग स्कूल में क्या कर रहे हो मदन की बात सुनकर उनमें से एक ने जवाब दिया मदन को ये सुनकर काफी हैरानी हुई मदन ने एक नजर स्कूल के में दर्वाजे की तरफ देखा तो पाया की स्कूल का में गेट खुला हुआ है पर ये कैसे हो सकता है अभी थोड़ी देर पहले जब उसने देखा था तब तो दर्वाजा बंद था फिर अपने आप ही कैसे खुल गया खैर मदन ने सोचा बेचारे बच्चों की मदद कर देगा तो अच्छा रहेगा पता नहीं कबसे स्कूल में फसे है लिहासा मदन ने अपनी रिक्षा को ठीक वही पर रास्ते के एक किनारे पर लगा दिया और स्कूल के अंदर दाखिल हो गया वो इसकूल अंदर से किसी खंडहर की तरह लग रहा था चारों और मकडी के जाले फैले हुए थे मदन ने अपनी जेब से पॉकेट टॉर्च निकाला और उसी की रोशनी के सहारे सीडियां चड़ने लगा उसे तीसरी मंजिल पर जाना था क्योंकि बाहर से उसने अच्छी तरह से देख लिया था कि वो दोनों बच्चे तीसरी मंजिल पर ही फसे हुए है सीडियां चड़ कर मदन तीसरी मंजिल पर पहुँचा तो उसने देखा कि बाकी फ्लोर्स के मुकाबले इस फ्लोर पर गंदगी कुछ ज्यादा ही है खैर उसने एक-एक कमरों का दरवाजा पीटना शुरू कर दिया पहले तीन-चार कमरों से तो कोई आवाज नहीं आई मदन को बड़ा अजीब लगा क्योंकि उसने बाहर से जो नोटिस किया था उस हिसाब से तो बच्चों को इनी कमरों में होना चाहिए था तो फिर वो लोग गए कहां खैर मदन बाकी कमरों का दरवाजा खोल खोल कर देखने लगा मगर बच्चे कहीं पर भी नहीं थे मदन को जरा भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर उसके साथ हो क्या रहा है वो बच्चे गए तो गए कहां मदन ने एक दो बार और उन बच्चों को ढूणने की कोशिश की लेकिन जब वो बच्चे नहीं मिले तो मजबूरन उसे इन सारी चीजों को अपने मन का वहम मानना ही पड़ा जिसके बाद वो वापस स्कूल से बाहर निकलने लगा स्कूल से बाहर निकल कर चलते हुए मदन जब अपनी रिक्षा के पास आया तो उसकी हैरानगी की कोई सीमा ना रही क्योंकि वही दोनों बच्चे जो थोड़ी देर पहले स्कूल के एक कमरे में फसे हुए थे वही दोनों अब मदन की सैकल रिक्षा पर बैठे हुए थे वही दोनों बच्चों को अपनी रिक्षा पर देख कर मदन के होश उड़ चुके थे उसे समझ नहीं आ रहा था कि आकिर ये दोनों यहां आएं कैसे तभी उन दोनों मेंसे एक बच्चे ने मदन से कहा चचा हमें जरा आगे तक छोड़ दीजे ना इस पर मदन ने कहा वो तो ठीक है पर तुम लोग नीचे कैसे आए इस पर उस बच्चे ने कहा हम कहीं भी कभी भी जा सकते हैं मदन के पास रिक्षा लेकर आगे बढ़ने के अलावा कोई चारा तो था नहीं इसलिए वो रिक्षा में उन दोनों बच्चों को बिठा कर आगे बढ़ने लगा मगर उसका दिमाग अभी भी इसी सवाल में गुम था कि आखिर ये दोनों बच्चे नीचे आएं कैसे रिक्षा चलाते हुए अब काफी दूर निकलाया था मदन मगर पीछे से उन दोनों बच्चों ने अभी तक कुछ नहीं कहा था तभी मदन बोला कहां उतरना है तुम लोग को मगर इस पर बच्चों ने कोई जवाब नहीं दिया बच्चों से कोई जवाब ना पाकर मदन एक दफा पीछे पलटा तो उसके पैरों तले की जमीन निकल गई क्योंकि पीछे सीट पर अब कोई नहीं था मदन समझ गया कि यहां दाल में कुछ काला नहीं बलकि पूरी डाल ही काली है जिसके बाद वो तेजी से रिक्षा भगा कर सीधे अपने घर आ गया कुछ दिनों तक उसने इस घटना का जिक्र किसी से नहीं किया बाद में जब उसने सब को यह बात बताई तो पता चला कि उस स्कूल के उस कमरे में किसी घटना के चलते दो बच्चों की मौत हो गई थी उनकी मौत के बाद से ही पूरे स्कूल में अजीब अजीब तरहा की घटनाए होने लगी जिसके बाद से स्कूल को हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दिया गया मगर कहते हैं कि आज भी उन दोनों बच्चों की आत्माएं उसी स्कूल में भटकती रहती हैं और उस रास्ते से गुजरने वालों को आवाज देती हैं तो दोस्तों ये थी आज की कहानी अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें तो मैं आपका दोस्तारियन जल्दी ही मिलूंगा आपसे ऐसी ही एक कहानी के साथ